Hello friends, welcome to StudentPedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे documents required for the online counselling. काफ़ी मन में डॉट है आपके, ठीक है, काफ़ी कमेंट्स मेरे पास आए हैं इससे रिलेटेड। जितने भी डॉट्स आपके हैं सब क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो को। इस वीडियो को पूरा देखिए और शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड के साथ, ताकि उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए सबसे शुरू जितने भी आपके डॉट्स आए हैं उन पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो डॉट्स आ रहा वो है SPECIAL CATEGORY वालों का, क्योंकि ऐसा कुछ आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है जो कहूँगा कि आपके लिए सही नहीं है। क्या यहाँ पर बोला गया है कि आप में जो दो लिस्ट में आपके नाम होंगे, जैसे चांसेस मेमो और सिलेक्शन लिस्ट, स्पेशल लिस्ट, ठीक है, चांसेस मेमो और स्पेशल लिस्ट में अगर आपके नाम है, बहुत कम ही लोगों के नाम रहते हैं दोनों कैटेगरी में, ठीक है। तो इस पर क्या करना है आपको, इस पर अगर आप देखिएगा, अगर प्रोसेस आप पढ़िएगा तो यहाँ पर आपको बतला दिया गया है सोलह नंबर पे प्रोसेस पे, ठीक है। यहाँ पर बोला गया है your name also appear in nomination list in special category, click okay to proceed in special category और cancel to continue in general category. ये आपके लिए जो है बहुत, यहाँ मैं बतला दूँ रिस्क है आप किसे चूज़ करेंगे, क्योंकि रैंक अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है किसी कुछ लोगों की रैंक जो रहती है SPECIAL CATEGORY में सही रहती है, पर कुछ लोगों का जो है जनरल कैटेगरी में रैंक अच्छा होता है। तो मैं बतला दूँ आपको कि ऐसे में क्या करें, तो जिस पे आपको ज़्यादा चांसेस लगता है कि हाँ हो जाना चाहिए, क्योंकि मैंने कट ऑफ के वीडियोस जो है ऑलरेडी बना के रखी है और जो है कट ऑफ मेरा अप्रॉक्स बाकियों से तो बहुत सही रहा था मेरा, ठीक है। जैसे कि मैंने जो फॉरेन लैंग्वेज में बनाया वो जो है पूरा कंफर्म सही रहा, और मेरा जो है ये बीए का भी काफ़ी हद तक सही रहा और साइंस का भी पूरा सही रहा था। तो उस पर आप देख लीजिएगा। तो मैं, मैंने जो बनाया है कि कितने क्लियर होंगे चांसेस मेमो, तो पूरे चांसेस है कि जो है उतना आपका इजीली क्लियर हो जाएगा। तो उसके भी देख लीजिएगा आप वीडियो, ठीक है। तो उससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आप किसे चूज़ करें, SPECIAL CATEGORY को चूज़ करें या यहाँ पर जो है अपने जो है जनरल जो रैंक आपका चांसेस मेमो में आया है उसे चूज़ करें, ठीक है। तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैं बतला दूंगा तो किस पे चूज़ करना है। तो ये आपको यहाँ पर चूज़ करना है, फिर यहाँ आगे आप बढ़ सकते हैं। SPECIAL CATEGORY में चूज़ करेंगे तो SPECIAL CATEGORY के लिए आपको वैलिड सर्टिफिकेट चाहिए यहाँ पर, जिसे जो है आप क्लेम कर सकते हैं कि हाँ मैं SPECIAL CATEGORY से बिलोंग करता हूँ। जैसे आप यहाँ पर सीए है जो सीए कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, या तो यहाँ पर जो है आपको प्रूफ देना पड़ेगा। और यहाँ पर जैसे है आप बिलोंग करते हैं किसी जैसे ओबीसी कैटेगरी से, तो सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा बैकवर्ड कास्ट का। तो आप चलिए डॉक्यूमेंट्स पे आते हैं। डॉक्यूमेंट्स पे भी काफ़ी डाउट है जितने आपके वो क्लियर हो जाएंगे। DOCUMENTS KYA KYA चाहिए आपको, तो दसवां अगर आप पढ़ेंगे पॉइंट यहाँ पर आपकी, तो आपको यहाँ पर बतला दिया गया है कि जो है यहाँ पर आपको एकदम अपलोड करना है दोनों साइड की कॉपी स्कैन करके। और मैं बतला दूँ इसमें जो है ना आपको पीडीएफ बनाना है, तो पीडीएफ आप कितने पेजेस का भी बना सकते हैं और उसे अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ मिनिमम आपका दो ही पेज का बनेगा, क्योंकि एक फ्रंट और बैक जो है व्यू वो आपको यहाँ पर दिखलाना है, तो उसको अपलोड करना है। टेंथ की सर्टिफिकेट आपके बर्थ जो है डेट को वो प्रूव करेगी यहाँ, क्योंकि लिमिट रहता है ना, इतने से ज़्यादा एज वालों को यहाँ पर एडमिशन नहीं देते, तो वो आपको जो है टेंथ का सर्टिफिकेट इसलिए देना है।
आप जो अभी जो एग्जामिनेशन हुए हैं आपके, ठीक है, जैसे जो ग्रेजुएशन में ले रहे होंगे ट्वेल्थ था तो उनको वो अपलोड करना है, और उससे पहले वाले जितने अभी जैसे ग्रेजुएशन के बाद कोई मास्टर्स में ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन वाला आपको अपलोड करना पड़ेगा यहाँ। और जैसे कि यहाँ पर बोला गया है marksheet all semester parts, ये है ग्रेजुएशन वालों के लिए, तो इन्हें ग्रेजुएशन के बाद मास्टर्स में जो ले रहे हैं उनको ऐसे अपलोड करना है। सेमेस्टर जो है आपके एग्जामिनेशन उसका जो है रिजल्ट आपको अपलोड कर देना है सेमेस्टर वाइज का। यहाँ SPECIAL CATEGORY वालों को अगर एप्लीकेबल है तो, अगर आप SPECIAL CATEGORY से बिलोंग नहीं करते, जनरल रैंक आया है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर भेजने का SPECIAL CATEGORY का, ठीक है। जैसे मैं बता दूँ, बहुत लोग जो है जनरल कैटेगरी से क्वालिफाई कर जाते हैं तो उनको जो है सर्टिफिकेट दिखाना नहीं पड़ता, क्योंकि वो SPECIAL CATEGORY कोटा से एडमिशन नहीं ले रहे हैं, वो जनरल कैटेगरी से ही ले रहे हैं एडमिशन। उनके मार्क्स जो है जनरल इतने हैं, जनरल कैटेगरी में जितने मार्क्स से सिलेक्शन हुआ है बाकियों का उतने में हो रहा है। तो यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पर सर्टिफिकेट नहीं भी देंगे तो चलेगा, दे देंगे तो अच्छी बात है, ठीक है। चलिए एक्सप्लेनेशन नीचे जो दिया गया है उसे मैं जो है इजली आपको अच्छे से बतला देता हूँ। आपने जो जितने भी एग्जामिनेशन पास किए हैं उसका जो है रिजल्ट यहाँ पर अपलोड कर देना है, सिंपल यही बतला दिया गया है। पीजी में ले रहे तो यूजी का अपलोड कर देना है, यूजी में ले रहे तो आपको जो है क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट अपलोड कर देना है पूरा यहाँ पर, और टेंथ का। उससे पहले जितने भी एग्जामिनेशन लिए जैसे टेंथ बोर्ड, ट्वेल्थ बोर्ड, उसके बाद ग्रेजुएशन, तो उसी हिसाब से अपलोड करते जाना है। और मैं बता दूं फिर SPECIAL CATEGORY का बात किया गया है यहाँ की SPECIAL CATEGORY से जो है COUNCELLING में तो वो अपने जो है क्लेम को करने के लिए यहाँ पर प्रूफ दिखाए, जैसे SPECIAL CATEGORY को अपना यहाँ पर अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स वगैरह। और फिर आती है बात यहाँ पर जो है कैंडिडेट के लिए कि अपलोड फिर से आपको यहाँ पर बतला दिया जाता है क्या क्या इस साल लगेंगे आपको। तो मैं बतला दूँ, यहाँ काफ़ी लोग डाउट खा रहे थे माइग्रेशन सर्टिफिकेट और टीसी क्या होता है, तो मैं बतला दूँ दोनों एक ही चीज़ है। आपको माइग्रेशन और TC transfer certificate, migration certificate एक ही होता है, आपको लेना है, इसकी स्कैन कॉपी देनी है। बहुत लोगों ने दूसरी जगह एडमिशन ले लिया, वहाँ नहीं हो रहा, तो मैं बतला दूँ आपको जो है इसकी हमेशा ज़रूरत पड़ेगी, आप लेकर रखा कीजिए मार्कशीट की फ़ोटो फ़ोटो वगैरह स्कैन करके उसे रख लिया कीजिए अपलोड करने में, क्योंकि फिजिकल वेरिफिकेशन बाद में है। पहले आपको जो है प्रूफ ऐसे ही दिखा देना है, आपको एडमिशन मिलेगा, आप एडमिशन ले लेंगे, फिर फिजिकल वेरिफिकेशन में उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो आपको स्कैन कॉपी बस इसकी सबमिट करनी है। और जो है मार्कशीट जो अभी आपका अगर बोर्ड पास मार्कशीट आ गया हो तो मार्कशीट अपलोड जरूर कर दीजिएगा, आ ही गया होगा, ठीक है। और कॉलेज जाकर पता कर लीजिए, ऐसे मत छोड़ दीजिएगा कि नहीं चल जाएगा मेरा जो है हमको यहाँ मिल जाएगा एडमिशन। अगर आप सर्टिफिकेट जो है दिखा नहीं पाते तो एडमिशन आपका कैंसिल कर दिया जाएगा। और मैं बतला दूँ ONLINE COUNSELLING हो रही, काफ़ी प्रॉब्लम होगी अगर ऐसा होता है तो, इसलिए सारे सर्टिफिकेट जो है आप इंतज़ाम कर लीजिए, यहाँ आपको अपलोड करने ही होंगे, क्योंकि बाकी बहुत से लोग हैं ऐसे जो सर्टिफिकेट लेकर रेडी है और वेटिंग में है, आपके जो है सिलेक्शन लिस्ट में भी होगी, सर्टिफिकेट दे नहीं पाएँगे तो आपका जो है एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, उनको ऑफर कर दिया जाएगा।
मार्कशीट की तो बात कर ली मैंने, नन ऑब्जेक्शन जो है सर्टिफिकेट, ठीक है, ये आपको स्कूल से मिल जाएगा तो आप उसे ले लीजिएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर स्कूल से, स्कूल और बात करें कॉलेज तो कॉलेज ही दे देगी आपको certificate. Any other relevant document, जैसे आपने गेट का एग्ज़ाम दिया है तो आप वो दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर बतला दूँ मैं कि यहाँ पर जो बतलाया गया है, जो फॉर्मेट बतलाया गया है वो आप देख लीजिए। आपने एडमिट कार्ड में जो जो सबमिट करे थे डॉक्यूमेंट्स वो आपको देने ही है। यहाँ J P G, J P E G, B M P etcetera जो आपके होते हैं फॉर्मेट्स उस पर आपको अपलोड करना है। पर जो बाकी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे वो सिग्नेचर और फोटो की बात कर रहे हैं, ठीक है। और बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं इस पर आप P D F, J P G, J P E G ये फॉर्मेट में बना सकते हैं आप। एक में देखिए पी डी एफ तो ईजिली बन जाएगी आपकी, दोनों साइड की फ़ोटो लीजिए, एक फाइल बनाइए, उसका नेम जो है एकदम मेंशन कर दीजिएगा वहाँ। माइग्रेशन सर्टिफिकेट है तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट फाइल का नाम लिख लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ नहीं होना चाहिए अपलोड करने टाइम पे। बहुत यहाँ पर जो है आपको सावधानी से यहाँ पर अपलोड करना है, डॉक्यूमेंट्स इधर उधर मत कीजिएगा, पर प्रॉपर टाइम दिया गया है आपको, ठीक है, यहाँ पर। और उस टाइम पे आपको जब डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर देंगे, रीचेक जरूर कीजिए डॉक्यूमेंट्स, फिर सबमिट कीजिए, प्रोसेसिंग के लिए आगे जाइए। और जो काउंसलिंग का आपका डेट दिया गया है, जिस दिन आपको एडमिशन ऑफर किया जाएगा उस दिन एक्टिव रहिए। और मोबाइल से आप इजीली चेक कर सकते हैं, स्टेटस देख सकते हैं, आपको जो है कैफ़े जाने की ज़रूरत नहीं है। मोबाइल से अच्छा कैमरा है तो एक्सप्लेन जो है आप जो है स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं, मोबाइल से सब कुछ पॉसिबल है। पर मैं बतला दूं, अगर आप उतने अच्छे यूज़र नहीं है, मोबाइल के अच्छे यूज़ नहीं कर पाते, अच्छे से जान नहीं पाते क्या करना है, तो मैं बतला दूं कैफ़े चले जाइए, वो आपका सारा काम कर देंगे। पर जो है आपको यहाँ पर जो है स्टेटस देखना आना चाहिए। आपको यहाँ पर जब बोला जाएगा कि आप पेमेंट कीजिए तो आप मोबाइल से पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने जो है सीनियर हो या भाई हो या कोई भी सिस्टर हो आपसे, ठीक है, बड़ी, तो उनके पास चले जाइए, उससे पूछिए कैसे करना है, क्या करना है, और उनका हेल्प लीजिए, अपने पेरेंट्स का हेल्प लीजिए और अच्छे से काम कीजिए, क्योंकि ये एडमिशन का सवाल है आपका, थोड़े से गलती में जो है आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है, तो इसमें अच्छे से आपको करना है, ठीक है। और कुछ भी डाउट हो तो मैं हूँ, मैं बतला दूंगा। मैं काफ़ी जो है अभी सारे कमेंट्स देख रहा था, काफ़ी सारे डाउट्स है तो मैंने बहुत में कमेंट करा, बहुत लोगों का छूट जाता है, तो न्यू वीडियोज़ में आप किया कीजिए, ठीक है, कमेंट जैसे भी कोई भी न्यू वीडियोज़ मैंने अपलोड करा तो उस पर आप कर दीजिएगा कमेंट, तो मैं बतला दूंगा आपको क्या क्या प्रोसेस है। Thanks for watching, best of luck. Share कर दीजिएगा ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो आगे।